Hello friends, welcome to my YouTube channel A to Z educational Gyan में आप लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है जैविक विष या जैविक जहर क्या होता है। तो चलिए जानते हैं जैविक जहर क्या होता है। तो विष का परिभाषा है या जहर का परिभाषा है, जैविक तंत्र में हानिकारक प्रभाव उत्पन्न करने वाले कारक को विष कहते हैं, जो कि तंत्र की संरचना तथा कार्यों को क्षति पहुंचाते हैं या उनके मृत्यु का कारण बनते हैं। जैविक विष में हम तीन जीवों के विषों के बारे में पढ़ेंगे। पहला सर्प, दूसरा मधुमक्खी और तीसरा बिच्छू। सर्प विष क्या है इसके बारे में जानते हैं। सर्प के विष ग्रंथियों से तैयार होने वाले द्रव्य पदार्थ सर्प विष कहलाते हैं। यह एक जटिल कार्बनिक यौगिक होता है। विष एक स्वच्छ चिपचिपा पीले रंग का द्रव्य पदार्थ होता है जो रंगहीन एवं गंधहीन होता है तथा शरीर के टूटे फूटे भाग अर्थात कटे फटे भाग पर ही क्रिया करता है। विष के संगठन को देखने पर पता चलता है कि सर्प विष 30 से 35 प्रतिशत विषैले प्रोटीन का बना होता है। यह प्रोटीन पानी में घुलनशील होता है और शरीर में रक्त के अंदर घुलने पर ही प्राण घातक होती है। सर्प विष को सिल्वर नाइट्रेट एवं पोटेशियम परमैंगनेट को घोल द्वारा अवक्षेपित किया जा सकता है, अर्थात सर्प विष से उपचारित किया जा सकता है। किसी व्यक्ति पर सर्प विष का प्रभाव सर्प के प्रकार अर्थात कौन प्रकार के सांप है, उसकी विष की मात्रा कम या अधिक मात्रा विष के कम या अधिक मात्रा पर निर्भर करता है। भारतवर्ष में पाए जाने वाले तीन तीन प्रमुख सर्प है। तो पहला है सर्प में कोबरा के विष के लक्षण। कोबरा का विष न्यूरोटॉक्सिक होता है, अर्थात ये सीधे मस्तिष्क पर प्रभाव डालती है, जो कि प्राणियों के तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, जिससे श्वसन तंत्र एवं पेशियों को लकवाग्रस्त हो जाती है। विष के प्रभाव से रोगी को जलन, झनझनाहट होती है। साथ ही जिस भाग में कोबरा काटता है वह भाग सुन्न हो जाता है। इसके बाद उस भाग में सूजन आ जाती है तथा रक्त बहने लगता है। रोगी को नशा होने लगता है। रोगी कमज़ोर व शिथिल हो जाता है। टांगों की गतिविधियां कमज़ोर हो जाती है या सुन्न हो जाती है और रोगी बैठ नहीं सकता। शरीर में पसीना निकलने लगता है। शरीर लकवाग्रस्त हो जाता है। काटने के समय के पश्चात 10 मिनट या 2 घंटे के पश्चात असर दिखाई देता है। 5 से 12 घंटे के बीच रोगी की मृत्यु हो जाती है। अब सर्पदंश के उपचार। सर्पदंश के उपचार का पहला है, सर्प के काटने के स्थान के ऊपर वाले भाग को रस्सी से कस के बांध देना चाहिए, जिससे उस भाग के रक्त का प्रवाह हृदय की ओर ना हो सके। सर्प द्वारा काटे हुए भाग पर चीरा लगाकर वहां के दूषित रक्त को चूसक यंत्र से बाहर निकाल देना चाहिए।
तीसरा है घाव पर बर्फ रख कर उस भाग को ठंडा करना चाहिए तथा पोटेशियम परमैंगनेट को भर देना चाहिए। सर्प पाए जाने वाले स्थानों से हमें दूर रहना चाहिए। और पांचवा है रोगी को कॉफ़ी पिलाकर आराम देना चाहिए। अब है सर्पदंश के सुरक्षात्मक उपाय। सर्पदंश से सुरक्षात्मक उपाय पहला है सर्प से बचाव के लिए कुत्ते बिल्ली का पालन करना चाहिए। दूसरा है ज़मीन पर हमें सोने से बचना चाहिए। तीसरा, अंधेरे में विचरण नहीं करना चाहिए एवं प्रकाश की व्यवस्था से चलना चाहिए। चौथा, आवासीय स्थानों के चारों ओर घास झाड़ नहीं होना चाहिए। और पांचवा है जंगल में जाते समय लंबे जूते का उपयोग करना चाहिए। अब सर्प विष के बाद मधुमक्खी विष देखते हैं। मधुमक्खी विष, मधुमक्खियों के विष में हिस्टामिन एवं मेलिटिन नामक विशिष्ट प्रोटीन पाए जाते हैं। इन प्रोटीन के अतिरिक्त हाइलुरोनाइलेज एवं फास्फोलाइपेज ए एवं बी, एपामिन एवं पेप्टा पेप्टाइडेज पाए जाते हैं। मधुमक्खी विष के लक्षण। मधुमक्खी या बर्रर कीट जब किसी भी मनुष्य को काटता है तब वह डंक की सहायता से घाव बना देता है और घाव के अंदर गहराई तक जाकर वह डंक विष के अंदर पहुँचने में सहायता करता है। विष के शरीर में प्रवेश करते ही निम्नलिखित लक्षण परिलक्षित होते हैं या दिखाई देते हैं। पहला है मधुमक्खी द्वारा काटे गए भाग में दर्द, लालिमा, सूजन दिखाई देता है। दूसरा है दर्द युक्त एवं कभी-कभी घातक अभिक्रियाएं होती है। तीसरा है मुख, गले, चेहरे, गर्दन और भुजा में लैरिंक्स या ग्रसनी का सूजन तथा अवरोध निर्मित हो जाता है। मधुमक्खियों के द्वारा अनेक डंक के प्रहार से पेट में विसंगति एवं उल्टी होना तथा डायरिया के साथ मूर्छा होने की प्रक्रिया दिखाई देती है। यदि दंश घातक नहीं होता है तब इसका प्रभाव 24 घंटे तक रहता है। तीव्र अभिक्रिया की स्थिति में 2 से 15 मिनट में मृत्यु हो जाती है। मधुमक्खी vish ke upchar. पहला है डंक के डंक को शरीर से बाहर निकाल देना चाहिए तथा वहां पर चीरा लगाकर टिंचर आयोडीन लगा देना चाहिए। दूसरा है स्थानीय भाग के स्थानीय भाग के दंश पर एवं चारों ओर एंटीहिस्टामिन औषधि का उपयोग करना चाहिए। तीसरा है बहुगुणित डंक दंश में हाइड्रोकार्टिसोन को अंतः औषधि का उपयोग करना चाहिए। तीसरा है बिच्छू विष। इस प्रणाली का विष थोड़ी सी मात्रा से निकलता है, परंतु इसके विष की विषाक्तता सर्प की विष की अपेक्षा अधिक खतर खतरनाक होती है। इसका विष स्वच्छ एवं रंगहीन होता है। इस विष के प्रभाव तेज व अधिक दर्दनाक होता है। अब बिच्छू विष के लक्षण देखते हैं। पहला है इसका विष होमोलिटिक विष होता है। इसके काटने पर केवल एक छिद्र बनता है। छिद्र के चारों ओर लाल रंग का क्षेत्र बनता है। दूसरा है खुजली प्रभावित क्षेत्र में सूजन एवं ज्वलनशील दर्द होता है। तीसरा है बेचैनी, अश्रुधारा, नाक का बहना, लाल लार का निकलना, पसीने आना, जी मिचलाना, उल्टी होना प्रमुख इसके लक्षण हैं। चौथा है कुछ समय पश्चात रोगी के शरीर में ऐंठन एवं मूर्छा भी आ जाती है। हृदय की धड़कन तेज हो जाती है। काटने के चार पाँच घंटे बाद होती है। छठवां है रोगी को अत्यधिक रक्त लिए कफ निकलता है। इसके बाद बिच्छू vish ke upchar. पहला है बिच्छू के काटे हुए भाग को ऊपर की दिशा में रक्त बंद करना चाहिए। दूसरा है काटे हुए स्थान पर बर्फ लगाना चाहिए। तीसरा है काटे हुए स्थान पर चीरा लगाकर रक्त निकालना चाहिए ताकि विष बाहर आ सके। चौथा है घाव को अमोनिया घोल या पोटेशियम परमैंगनेट से साफ करना चाहिए। पांचवा है निद्राकारक औषधि देना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए।